सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी शब्द और श्रोच दूरियां बढ़ा देते हैं क्योंकि कभी हम समझ नहीं पाते और कभी हम समझा नहीं पाते रिष्टे मन से बनते हैं बातों से नहीं, कुछ लोग बहुत सी बातों के बाद भी अपने नहीं होते और कुछ सांथ रहकर भी अपने बन जाते हैं आज का पंचांग 15 जुन 2020 देश्यों मार असाड मार्ष के क्रिश्न पक्ष की दश्मिति थी सुबा पांच बच कर 40 मिलट तक रहेगी रेवती नामक नक्षत्र सुबा तीन बच कर 17 मिलट तक रहेगी इसके उपरांथ अश्वीनी नक्षत्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल अर्थात असुपसम में सुबा 7 बच कर 18 मिलट से 8 बच कर 69 मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्थात सुपसम में सुबा 11 बच कर 54 मिलट से 12 बच कर 46 मिलट तक रहेगा आज शिंद्रमा मीर राशी पर सुबह तीन बच कर सत्रमिलट तक रहेगी इसके उपरांत मेश राशी पर संचार करेगी और आज शूरिय मिधुर राशी पर रहेंगी मेश राशी 15 जुन 2020 देश शोम मार अज अराम छोड़कर घर से बाहर निकली कुछ ने संपर का आपके लिए फादे मां शाबित होंगी उन पर सोच विचार करके कारे करने पर परिस्थीत्यां बहतर होना शुरू होगी किसी नज़दी की मित्र की सला लेना भी श्रेश्ट कर रहेगा आज के दिन आपके लिए कुछ विशेज भी रह सकता है आपको लोगों से कुछ प्रतिक्रियाई मिल सकती है संभय है कुछ वरिष्ट लोगों को आपकी कारेश्याली में कुछ एतराश हो आपको अपने आपको परिस्थीत्यों के अनुरूप बदलना होगा आज आप कुछ भावग भी हो शकते हैं इस कारण आपका कुछ यह में पुरानी बातों को सोचने या उन यादों में गुजर सकता है आपका दिमाग और सहसाब को एक ही दिशा के बारे में बता रहे हैं कभी कभी असाधारन शोच और रिशनात्मक विचार कमाल कर देते हैं अपने अंदर के बच्चे को जगाएं मनुरंचन के लिए समय निकालने से आपको लंबे समय तक कड़ी मेहनत करने की उर्जा मिल सकती है जीवन को नए सिरेशे शुरू करने का समयाद शुका है तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से मिली नयाद और शम्रिद्धी और भौनात्म के स्थेरता देगा भावुक स्वभाव को बदले और विचार बांटे ताकि आपस में गलत फैमी दूर की जा सकती है दुनिया आपको गिरा सकती है पर हरा तब तक नहीं सकती जब तक आप खुद हारना ना चाहिए शौधानिया कभी-कभी अतियात्म इस्वास के विच्छय से कोई चूख हो सकती है मार्केट का लेंदे शौधानी से करें कोई नजदी की व्यक्ति द्वारा ही किसी प्रकार की गठीन परिस्थिती पैदा हो शकती है लव लाइफ की बात करें तू आपके दादाजी का स्वासा आपको प्रभावित कर शकता है रिस्ते में कभी-कभी कुटनीतिक का प्रयोग करना बुद्धी मता का प्रतीक है अपने साथी से दिल खोल कर बात करें और महबत के इन सुनहरे ऐसास को अपने दिल में न चुपा कर रखें इससे आपका रिस्ता और मजबूत होगा आश कर दिन आपके लिए आशा उस्सा और और्शरों को लेकर आया है अपने साथी के साथ अपने विचारों को बाटे ताकि गलत व्यामियों से दूर किया जा सके करियर की बात करें तू अचानक तूटा दिलिया रिस्ता आपके सपनों को पूरा करने में बाधा बन सकता है लेकिन अपनी बुद्धी मता और खूद पर विश्वास रखी सफलता आपके कदम चूमेगी आपको किसी की सलाह की जवरत नहीं है ऐसे में दलाल या एजेंटों की बातों में ना आये ड्रेम जॉप आपको मिल सकती हैं बल धैर रखे सितारे आपके जीवन को सम्रिद्धी सफलता और नई संभवनाओं से भरने की इशारा कर रहे हैं शेहत की बात करे तू अच्छा आपके मन में अलग-अलग तरह से वयाम करने के तरीके घूमेंगे जोगिंग और वजन उठाने में आपका उश्या नहीं बढ़ेगा क्यों न आप कुछ अलग करें अपने दोस्तों के साथ आप कोई खिल खिल सकते हैं अगर आपको इन सब में दिल्चस्पी हो और मज़े आये तो यह आपके लिए बहुत अच्छा होगा आज का उपाए आज अब सिवलिंग पर जल अर्पित करें दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमें इसस सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रही आपका दे शुग हूँ